दोस्तों जब Google को प्रोडक्ट लाउंच करता है तो उसके साथ कुछ खासियत होती है Google इसीतरी के का प्रोडक्ट लाउंच किया है जिसका नाम है Google Meet ये काफी पॉपुलर है और इसके थूर वीडियो कॉलिंग हो सकती है आडियो कॉलिंग भी हो सकती है लेकिन अगर आप ये कहें कि Google Meet को क्यों लाउंच किया गया उसके अलावा भी बहुत सारे सौफ्ट्यर से तो Google Meet बहुत सारी फैसलिटी के साथ लाउंच हुआ है इवन इसके थूरू ऑन-लाइन क्लासेज या ग्रूप मीटिंग भी की जा सकती है और अभी Google Meet जो यूज कर रहा है उसमें कम से कम 2500 लोगों तक का लोगों को जोड़ करके उसकी मीटिंग की जा सकती है तो दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आया है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें और बढ़े रहेगा हमारे साथ और अब हम आपको लिए चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और दिखाते हैं कि Google Meet को कैसे इंस्टॉल करेंगे और वीडियो को पूरा लास तक द इंस्टॉल करना है इसके लिए प्ले स्टॉर में जाते हैं और प्ले शेश पेशया में जाने के बाद हम इस्टॉलई को क्लिक करते हैं गुगल मीट को जूड़ने के बाद इंस्टॉला पर क्लिक करते है यह दिखा रहा है 11.62 MB का है और यह जैसे ही पूरा इंस्टॉल हो जाएगा इसके बाद की स्क्रीन हम आपको दिखाएंगे अब इंस्टॉल होने के बाद हमें ओपन पर क्लिक करना है और ओपन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की स्क्रीन आएगी वेलकम टॉ मीट और नीचे कॉंटिनीव लिखाया है इसके बाद हमें कॉंटिनीव पर क्लिक करना है इसके बाद यह कुछ मैसेद दे रहा है अलाव और डिनाई मीन्स अलाव मीट टो टेक पिक्चर सेंड रिकॉर्ड वीडियो हमें इसके लिए अलाव कर देना है और इसको भी अलाव कर देंगे अब इसके बाद यह हमसे कह रहा है कि आपको एक email id यहाँ पर select करनी है जिस जो Gmail की ID हो जो Gmail की ID यहाँ पर हमें डालना है हमें एक ID यहाँ से select कर लेते हैं इसके बाद यह screen आ रही है इस screen पर यहाँ पर यह red button रना हुआ है इस पर click करके हम video को on या off कर सकते हैं और यह जो दूसरा symbol है यह audio का है इस पर click करके भी हम audio को on या off कर सकते हैं इसके बाद हमें नीचे दो option और मिल रहा है वो है new meeting और meeting code तो as an admin या अगर आपको presentation देना है या आपको meeting लेनी है या आपको students को पढ़ाना है तो उसके लिए आपको एक meeting generate करनी होगी जिसके लिए हमें new meeting पर click करना पड़ेगा यह जो plus है यहाँ पर new meeting पर मैं click करता हूँ new meeting पर click करते ही हमें जो screen आएगी वो कुछ इस तरह के की होगी share this to invite others means यह code generate हुआ है meet.google.com MBA और जो आगे code लिखा हुआ यह पूरा code है यह code पूरा generate हुआ है और यह code किसी दूसरे को हमें share कराना है जब इस code को हम दूसरों को share करा देंगे उसके बाद उस code के थुरू दूसरे लोग इस meeting को join कर सकते हैं वो कोई आपके student भी हो सकते हैं या जिसकी भी meeting होनी हो तो इसको मैं WhatsApp के थुरू कुछ लोगों को यहां से share करा देता हूं Share पर click करते हैं यहां पर options आएंगे कि आपको किन लोगों को या किस तरीके से Gmail के थुरू या कैसे आपको यह message या यह code दूसरों को share कराना है तो हम यहां पर WhatsApp यूज करते हैं और एक person को यहां से share करा देते हैं तो इस तरीके से यह code उस particular student के या उस particular जिसके साथ meeting करनी है उस particular के mobile पे आपका यह code वहां पर पहुंच जाएगा इस code को वो person अपने mobile पर click करके आपकी meeting को join कर पाएगा इसके बाद अब हम दूसरे mobile के screen पर आयाते हैं और यहां पर भी हम लिखते है Play Store में Google Meet इसको लिखने के बाद इसको हम search करते हैं तो हमारे screen पर यह वापस उसी तरीके सा जाता है जैसे पहला mobile पर आया था इसको हम install पर click करते हैं अब यह installation कुछ दिर का time लेगा अब इसके install हो जाने के बाद हम open पर click करते हैं और वापस उसी तरीके की screen मिलती है इसमें हम continue करते हैं और इसमें भी हम allow और allow पर click करेंगे यह भी हमसे एक email id की बात कर रहा है यहाँ पर हम एक email id देते हैं लेकिन यह email id किसी student की होगी में दूसरा email id यहाँ पर देते हैं और वापस उसी तरीके से हमारे सामने screen आती है कि यहाँ पर यह video का button है यह audio का button है इन दोनों में से किसी को भी हम off या on कर सकते हैं तो एक तरीके से यह कह सकते हैं कि यह वह student होगा यह जो mobile है जिस पर अभी हम बता रहे हैं यह कोई student होगा जो उसको उस meeting को attend करेगा उस meeting को attend करेगा अब student इस meeting app को install करने के बाद यहाँ से बंद कर देगा means यहाँ से हट सकता है वो और जब भी कोई meeting उसे join करनी होगी उस meeting को वो join कर सकता है तो जैसे कि पहले वाले mobile से इस वाले mobile पर एक code भी जा गया था उस code के थूँ इस student को meeting join करनी है तो देखते हैं कैसे करेंगे इस के लिए इस app से हम बाहर आ जाते हैं और अपना WhatsApp खोलते हैं as a student हम अपना WhatsApp खोलते हैं और इस WhatsApp पर हम क्लिक करते हैं यहाँ पर जो code दिख रहा है नीचे meeting URL यह meeting code पहले वाले mobile से mean admin के mobile से या teacher के mobile से यहाँ पर क्लिक करके meeting को join किया जा सकता है तो अब as a student यहाँ पर क्लिक किया जाएगा और यहाँ पर browse लिक कर आया और more के ओपर तीन dot दिख रहे है हम more पर click करेंगे यहाँ पर मीट दिख जाएगा जोटकि हमारे mobile पर mean as a student इस mobile पर installed है इस पर click करेंगे click करते ही ये screen सामने आएगी और इस screen के खुलते ही हमें अब चुकि यहाँ पर meeting को join करना है तो ask to join पर click करेंगे. Ask to join पर click करते ही यहाँ पर एक screen आ जाएगी. Someone called, want to join this meeting. मैं यहाँ पर admit पर click कर दूँगा या deny entry पर. तो admit पर click करता हूँ ताकि वो यहाँ पर चुड़ सके. Share this to invite others. अब आप देख सकते हैं कि वो भी stream स्टार्ट हो गई है लेकिन यहाँ पर कुछ voice address में सारा है दूसरे साइट की screen पर जो भी person बोल रहा है उसको हम यहाँ से mute भी कर सकते हैं. तो पर click करेंगे और mute पर click करेंगे तो अगले की screen mute हो जाएगी. तो यहां से देख सकते हैं कि दोनों को यहां से mute कर दिया गया है और चाहें तो यहां से कोई message दिया भी जा सकता है. और जो भी message यहां से जो उपर के तीन icon दिख रहे हैं यहां पर यह दो symbol दिख रहे हैं इसके बाद यह chat वाल option है और यह फिर एक symbol है जिसके थुरूँ आप और लोगों को भी share करा सकते हैं. तो यहां हम चैट वाले पर क्लिक करते हैं और चैट पर लिखने के बाद यहां से हम कोई चैट भेजते हैं किसी को जैसे मैं लिख देता हूं यहां से hello इस message को जैसी मैं यहां लिखता हूं कि देखिए message यहां से गया और दूसरी screen पर कैसे पहुंच जाता है अब आप connected है यहां से आप देखें कि यह screen पर आ चुका है लेकिन हम इसको जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर लिक कराया now hello message आ चुका है और अगर यहां से भी message भेजना चाहें कि कुछ भी लिख सकता हूं I am fine ऐसे करके यहां से message भेजते हैं तो देखिए यह message इसको यहां पर on करते हैं आप देखिएंगे I am fine message यहां पर आ चुका है अब इसके बाद यहां से देखना है आपको यहां पर जो इस चैट के बाद जो यह circle वाला symbol दिया हुआ है इस पर हम click करेंगे और इस पर click करने के बाद जैसा कि मैंने बताया कि हम किसी को वापस फिर से और लोगों को join करा सकते हैं और इसमें जो important चीज़े हैं यह chat वाला option मैंने आपको बता दिया एक यह symbol है इस पर click करते ही यहां पर जो आपको symbol दिख रहा है cross और उसके बाद एक दो तीन चार चौता symbol है इस पर click करके हम किस जो option है chat मैंने आपको बता दिया हम इस पर click करते हैं लेकिन यहां पर जब यह black screen दिख रही है इस black screen पर हम click करेंगे तो हमारे सामने वही वापस call वाला option आ गया और यह video option आया और साथ में यह audio का audio पर click करते हैं तो audio on हो जाएगी video click करेंगे तो video on हो जाएगी लेकिन video on होते ही हमारे सामने ऐसे screen आ जाएगी लेकिन video को हम off कर देते हैं यहां से और अगर हम यहां पर जो उपर के तीन dot बने हुए थे इन dots पर मेंसे किसी पर click करते हैं तो हमारे सामने ऐसे screen आएगी switch camera, turn on, captions, present screen या reported problem फिर सारी चीज़े हैं जिसमें most important चीज़े हमारे लिए है switch camera, switch camera पे हम click करते हैं तो हमारा camera जो चल रहा था पहले, वो camera हमारा back camera की तरीके से work करेगा, हम इसको बाद camera को on करते हैं तो आप देखेंगे कि यह back camera में जो भी दिख रहा था, नीचे copy रखी है मैंने, वो option हमें दिखने लगा है, और अगर front camera इसी पे हम click कर और हमें यहां पर से किसी को presentation देना है, तो presentation देने के लिए जो three dots हैं, इन dots पर हम click करेंगे और present screen पर click करेंगे, start presenting पर click करते ही, हमारे सामने start now पर जो भी presentation इस screen से दिया जा रहा है, वो presentation पूरा कपूरा दूसरे student की screen पर नजर आ रहा है, ठीक है? तो इस तरीके से हम presentation दे सकते हैं, बच्चों की screen पर या लोगों को जो भी message देना चाहिए दे सकते हैं, दूसरे mobile के screen पर देख लें, जो भी दिखाया जा रहा है, पूरा का पूरा दिखा है, और यहां से फिर जो भी presentation दिया गया है, वो पूरा का पूरा इस्टुदिस को visible है, फूरा रही है, ठीके, कोई प्रग नहीं पड़ता है, और अकर student जो भी join हुआ है, अगर वो दिखाना चाहिए कि उसने क्या worker रखता है, तो वो भी यहां पर three dots पर click करेगा, present screen पर click करेगा, start presenting start हो जाएगा, और start now पर click करेंगा, उसके बाद यहां पर से वो presentation दे सकता ह झाल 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 झाल झाल